So hello everyone, welcome to my YouTube channel with another new blog. तो कैसे हो आप सभी लोग, आशा करता हूँ कि आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों आज है durga puja फर्स्ट डे यानी महासप्तमी। तो आप सभी को durga puja की हार्दिक शुभकामनाएं। तो अभी हम जाएंगे अपने शहर पाकुड़, क्योंकि वहाँ पे बना है काफ़ी बढ़िया बढ़िया पंडाल। तो आज देखने जाएंगे और durga puja में घूमने जाएंगे भाई अपने दोस्त के साथ। तो चलिए अभी हम रेडी होंगे, जो कि रेडी नहीं हुए भाई। तो चलिए रेडी होते और निकलते, जो कि काफ़ी बढ़िया बढ़िया पंडाल बना है भाई, आप लोग मिस मत कीजिए भाई। हाँ, तो हम अपने दोस्त के साथ निकल जाते हैं पूजा देखने के लिए पाकुड़, और अभी रास्ते पे है जो कि सामने आप लोग देख ही सकते हो मेन रोड है और जस्ट पहुंचने ही वाले 3 से 4 किलोमीटर दूर है। तो चलिए चलते और मतलब जाते जाते हम लोग के साथ एक ऐसा हादसा हो जाता है भाई, बारिश हो जाता है।
तो गाइस आप लोग देख ही सकते हो मतलब बारिश हो रहा था जिसमें हम लोग रुके थे और लेट भी हो गया, पूरा अंधेरा हो चुका है देख रहे हो भाई। और बहुत तेज बारिश हो रहा था, क्या बताए, पूरा एकदम मूड ख़राब कर दिया। तो चलिए भाई पंडाल पहुंचने ही वाले हैं, जो कि प्लास्टिक बस पहुंच चुके हैं भाई। तो चलिए,
तो फाइनली हम पहुंच जाते हैं हाट पर और यहाँ का हमको दिखता है इतना मस्त पंडाल और इतना बड़ा, क्या ही बता भाई। आप लोग सामने देख ही सकते हो कितना बड़ा से बनाया गया है। लाइट वगैरह डेकोरेशन भी देख सकते हो भाई, काफी बढ़िया से बनाया गया, पूरा लाइट जल रहा है। ऊपर भी देख सकते हो माँ दुर्गा का मूर्ति का फोटो सजाया गया है। और इधर देखिए पंडाल का नजारा काफी बढ़िया है। तो चलिए चलते हैं अंदर।
तो अभी हम लोग जा रहे हैं ये वाला पंडाल के अंदर। तो चलिए अभी शायद आरती होगा, वो भी दिखाएंगे आप लोगों को। और ये पंडाल भी काफ़ी बढ़िया से बनाया गया है, तो देख रहे हो कितना मस्त लग रहा है देखने में। और आगे भी काफ़ी डिजाइनिंग से भाई। तो चलिए चलते हैं और दिखाते हैं।
पंडाल के अंदर आते ही हम सीधा कर लेते हैं माँ का दर्शन, जो कि आप लोग देख ही सकते हो यहाँ का माँ दुर्गा का मूर्ति है जो कि काफ़ी सुंदर से बनाया गया है। उसके बाद सीधा हम लोग आ जाते हैं काली तला, जो कि यहाँ पे भी काफ़ी बढ़िया पंडाल बनाया गया है। आप लोग देख ही सकते हो सामने भाई कितना मस्त लग रहा है, पूरा लाइट वगैरह देखिए भाई, पूरा फूलों से सजाया गया है, देखने में पूरा झकास लग रहा है। पीला रंग का पंडाल है जो कि काफ़ी सुंदर लग रहा है भाई। इधर देख सकते तो आप लोग जूम करके दिखा देते हैं, फूल वगैरह देख सकते हो भाई, कितना मस्त लग रहा है।
आ चुके हैं राजापारा का पंडाल देखने जा रहे हैं। तो इधर भी देखिए काफ़ी अच्छा सजावट है और देख रहे हो भाई कितना मस्त लग रहा है ये सब देखने में, पूरा झकास लग रहा है। तो चलिए
यहाँ आने के बाद हमको पता चलता है ये पंडाल भी किसी से कम नहीं है भाई, जो कि आप लोग सामने देख ही सकते हो कितना बड़ा और कितना मस्त पंडाल बनाया गया है। डिजाइन देख रहे हो भाई कितना सुपर से बनाया गया भाई, देखने में मस्त लग रहा है। यहाँ का क्राउड भी देखिए जो कि बहुत भीड़ है भाई, उधर तो भीड़ वगैरह नहीं था, यहीं पे बहुत भीड़ है। तो हम कर रहे थे माँ का दर्शन और अभी निकल रहे हैं यहाँ से, जो कि आप लोगों को थोड़ा दिखा देते पंडाल का नजारा फिर से, जो कि सुपर पंडाल बना हुआ है यहाँ का भाई। राजापारा वाली काफ़ी बढ़िया भाई, आप लोग देख ही सकते हो भाई कितना मस्त पंडाल लग रहा है देखने में, पूरा रियल जैसे रियल महल बना हो भाई वैसा सेम लग रहा है। उसके बाद हम लोग आया था हमारे पाकुड़ में बने केदारनाथ धाम, जो कि देख ही सकते हो भाई सामने। और इस बच्चा को देखे भाई पूरा कैमरा की तरफ देख रहा है, कितना क्यूट सा लग रहा है भाई, पूरा रिएक्शन ही अलग है। और इसके सामने ही जस्ट देख ही सकते हो भाई नंदी महाराज, मतलब बाबा हो और केदारनाथ हो और नंदी महाराज ना हो ऐसा हो ही नहीं सकता भाई। और पंडाल का नज़ारा कैसा नहीं है, अंदर जाएंगे और बाहर से तो काफ़ी मस्त लगा। तो चलिए अंदर चलते और दिखाते अंदर कैसा क्या नहीं है भाई। तो चलिए भाई, तो यहाँ अंदर आने के बाद हमको उतना खास दिखता नहीं है, जो कि आप लोग सामने देखिए सिंपल सा पंडाल बना हुआ है और उधर ही देखिए माँ का मूर्ति रखा हुआ है। और चलिए आप लोग थोड़ा अच्छे से दिखा देते हैं। और ये सामने देख ही सकते हो भाई, इसको क्या बोलता है, मतलब एपिलो टावर ना क्या नाम है हमको उतना नहीं पता भाई, भूल गए भाई, जो कि है बनाया है छोटा सा पंखा लगा हुआ है। और जस्ट सामने देख ही सकते हो भाई माँ दुर्गा का मूर्ति।
चलिए गाइस ये वाला ब्लॉग पे समाप्त करते हैं। और क्या ही बताए भाई, हमारे पाकुड़ में इतना सारा पंडाल बनाना भाई पूरा तो दिखा नहीं पाए, जितना हो सके उतना दिखाए। और मतलब क्या बताए हम भाई भूल गए भाई, मतलब ब्लॉग का शूट करने भूल गए, रील का शूट करने नहीं भूले भाई। मतलब रील बनाए अच्छे से भाई, पूरा पंडाल का रील बनाए भाई, जितना भी पंडाल था ना पूरा बनाए रील। और मतलब ब्लॉग का भूल गए थे कि ध्यान नहीं था मेरे इधर ब्लॉग भी बन रहा है। तो कोई ना भाई, आप लोग रील को जाकर देख ही सकते हो। इंस्टाग्राम का नाम है NITISH X MANDAL, जो कि आप लोग देख ही सकते हो, और लिंक भी मिल जाएगा आप लोग डिस्क्रिप्शन में। तो चलिए भाई आप लोग ये वाला ब्लॉग कैसा आप लोग कमेंट बता दीजिए। तो चलिए भाई मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे, तब तक के लिए बाय बाय।